हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। बालों को नेचुरल ब्लैक करने के लिए एक पैन में एक गिलास पानी लीजिए। गैस का फ्लेम मीडियम फ्लेम पर ऑन कर दीजिए। इसमें ऐड कीजिए एक चम्मच काला जीरा। नॉर्मल जीरे का इस्तेमाल नहीं करना है जो आप किचन में इस्तेमाल करते हैं दाल सब्जी बनाने के लिए। आपने काले जीरे का ही इस्तेमाल करना है। ये आपको पंसारी के जहाँ से मिल जाएगा। ये बालों को काला करने में बेहद लाभदायक है। इसके बाद इसमें ऐड कीजिए एक चम्मच चाय की पत्ती। चाय की पत्ती में दोस्तों टैनिन कैफीन बहुत अच्छी मात्रा में होता है, जो बालों को नेचुरल ब्लैक करने में, नेचुरल शाइन देने में बहुत हेल्प करता है। इसके बाद इसमें ऐड कीजिए आप दंदासा। दंदासा दोस्तों आपको पंसारी की जहाँ से मिल जाएगा। दंदासा आपको बता दूं अखरोट के पेड़ की छाल है जो बालों को ब्लैक करने में बहुत हेल्प करता है। और इसके बाद इसमें ऐड कीजिए आप रतन जोत। रतन जोत के तो दोस्तों आपको मैं क्या ही गुण बताऊं, ये आपको पंसारी के जहाँ से मिल जाएंगे, ठीक है। रतन जोत जो बालों को नेचुरल ब्लैक करने में बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। तो इतने अमाउंट में तोड़कर आप इसमें रतन जोत को ऐड कीजिए। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर कीजिए। तो आप इस डिकॉक्शन को बनाएंगे जब तक पानी आधा ना रह जाए। इसके बाद लोहे के बर्तन का हम इस्तेमाल करेंगे। अगर आपके पास लोहे का बर्तन नहीं है तो आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं। इसमें ऐड कीजिए ज़रूरत के हिसाब से मेहंदी, कोई भी मेहंदी आप ले सकते हैं जो आपके बालों को सूट करती हो। इसके बाद इसमें ऐड कीजिए कॉफ़ी पाउडर, तीन से चार चम्मच कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी पाउडर भी हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। इसमें कैफीन, टैनिन बहुत अच्छी मात्रा में होता है जो बालों के मेलानिन के प्रोडक्शन को बूस्ट करने में बहुत बढ़िया काम करता है। और जो मैजिकल डिकॉक्शन हमने तैयार किया था वो इसमें थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे। अच्छा सा हम घोल तैयार करेंगे जो अपने बालों पर इजीली अप्लाई कर सकें। अच्छे से मिक्स करने के बाद आप इसे ओवरनाइट पूरी रात के लिए ढककर छोड़ दीजिए। सुबह आप क्लीन बालों पर ब्रश के हेल्प से, चाहे हाथों से, जैसे भी आप कंफर्टेबल हो, अच्छे से मांग निकाल निकाल कर इसे लगाइए। कम से कम चार घंटे तक आप इस पैक को लगा कर रखेंगे। यकीन मानिए दोस्तों, इसे बाल नेचुरल ब्लैक तो होंगे ही, साथ ही बालों की और समस्याएं भी दूर होंगी, जैसे कि बालों का टूटना झड़ना, डैंड्रफ जो है बालों का रूखापन, ये सभी समस्याएं दूर होकर आपके बाल नेचुरल ब्लैक होंगे, लंबे घने मजबूत होंगे। तो चार घंटे के बाद इसे आप सादे पानी से ही धोएंगे, साबुन शैम्पू का इस्तेमाल आप नहीं करेंगे। अगले दिन आप साबुन शैम्पू का इस्तेमाल कर सकते हैं। हफ्ते में एक बार आप इस पैक का इस्तेमाल कर सकते हैं बालों को नेचुरल ब्लैक करने के लिए। तो इस तरीके से आप अपने बालों को नेचुरल ब्लैक कर सकते हैं। हालांकि फर्स्ट एप्लीकेशन में आपको इतना अच्छा डार्क कलर ना मिले, लेकिन सेकेंड थर्ड एप्लीकेशन तक आपको डार्क कलर मिलना स्टार्ट हो जाएगा। Thanks for watching.